नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल में दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि फेस्बूक लाइट में पूरफाइल लोग कैसे करते हैं साथ ही ये भी बताऊंगा कि पूरफाइल लोग करने से आपको क्या क्या फायदा मिलने वाले हैं तो दोस्तो वीडियो को सुरू करने से पहले आप सिर्फ छोटी सी गुजारी से अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं कियें तो लाइक कर दीजिए और साथ ही चैनल को सस्क्राइब करके यहाँ पर बेर आइकॉन पर किलिक करके ओल पर सेट कर दीजिए दोस्तो लाइक और सस्क्राइब के आपके पैसे नहीं लगते हैं सिर्फ हमें मोटिवेशन मिलता है इसलिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सस्क्राइब कीजिएगा तो आपका ज्यादा समय बरबाद ना करते हुए चलिए अपने टोपिक की तरफ चलते हैं तो दोस्तों Facebook Lite में प्रफाइल लोग करने के लिए ओपेन करते हैं Facebook Lite एप को Facebook Lite में प्रफाइल लोग करना बड़ा ही सिंपल काम है इसके लिए आपको क्लिक करना होगा यहाँ पे इस तीन लाइन पे तीन लाइन पे क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे आपका फोटो आ जाता है और उसके बगल में आपका नेम लिखा होता है तो कि यहाँ पे क्लिक करना है अपने नेम के पास अब यहाँ पे आपको एक टैब मिलता है एड अस्टोरी का इसके बगलने एक पेंसिल का आइकोन मिलता है तो आपको यहाँ पे नहीं क्लिक करना है आपको क्लिक करना है यहाँ पे इस तीन बिंदू पे जैसा कि आप देख रहें कि आप पर तीम बिंदू बना हुआ है तो क्लिक कीजिएगा यहाँ पे अब यहाँ पे आपको एक option दिखे जाता है Profile Lock यहाँ पे लिखा हुए Profile Lock तो अगर आप अपना Profile Lock करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा Lock Profile यहाँ पे profile lock करने से आपको क्या-क्या मिलने वाले हैं यहाँ पे यह लिखा हुआ है जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपका timeline पे केवल friend आपके photo और आपके post को देख सकते हैं बाकी कोई भी ब्यक्ति आपकी friend नहीं है तो आपकी photo और आपका post नहीं देख सकता है यहाँ पे दुसरे number पे लिखा हुआ है Only friend will see your full size profile picture and cover photo केवल आपके friend ही आपके full size profile picture और cover photo देख सकते हैं बाकी कोई भी ब्यक्ति जो आपकी friend नहीं है आपकी profile picture और cover photo छोटा size में देख सकते हैं और साथ ही उसका screen shot भी नहीं ले सकते हैं यहाँ पे तिसरे number पे लिखा है जो ब्यक्ति आपका friend नहीं है केवल 5 profile photo को detail देख सकते हैं तो यह सब फैदा होता है profile log कर देने से अगर आप केवल अपने friend को अपने photo और push दिखलाना चाहते हैं तो आप profile log को जरूर enable किजिएगा तो यह यहाँ पे इसे profile log को enable करने के लिए यहाँ पे क्लिक किजिएगा lock your profile अब यहाँ से आपकी profile log हो जाती है अभी तक यह update नहीं मिला हुआ है profile log का update अभी तक उन लोगों को नहीं मिला हुआ है तो उन लोगों के लिए मैं separate अलग से एक वीडियो बना के रखा हूँ और उसका link मैं description में दे रखा हूँ अगर आपके facebook में यह feature एबलेबल नहीं है profile log का feature एबलेबल नहीं है तो आप उस वीडियो को अवस्य वाच किजिएगा दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे like किजिएगा share किजिए अपने दोस्तों में whatsapp facebook ग्रूप में और एसे सिंपल सिंपल वीडियो में अपने चैनल पे लेकर आते रहता हो तो आप मेरे चैनल को जुरूर सब्सक्राइब किजिएगा मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक ले अपने ख्याल रखेगा बाए